अपने जीवन में सुख और गुरुणों की अभिवद्धी के लिए नीति के विश्यों का अश्रवन करने हैं नीतिकार हमें सिखाते हैं कि दो चीजें हमारे सामने जीवन में आती हैं एक आती है हमारे अंदर से बुराईयां करना और दूसरी आती है अच्छाईयां करना एक आती है बुराईयां देखना और एक आती है अच्छाईयां देखना अब यह आपके उपर है कि आप क्या देखना चाहते हैं आप क्या समझना चाहते हैं आप क्या सुनना चाहते हैं गुण, दोश सब में हैं, हर वस्तु में गुण हैं, हर वस्तु में दोश हैं, आप किसको देखना चाहते हैं, किसको समझना चाहते हैं, और विशेत बात समझना कि अगर बुराईयां देखेंगे तो बुराईयां बढ़ेंगी, अच्छाईयां देखेंगे तो अच्छाईय तो आपको जो मन है उसमें आप जैसा देखोगे वैसा भरेगा बुराईयां देखोगे तो आपके अंदर बुराईयां बढ़ेंगे अच्छाईयां देखोगे तो अच्छाईयां बढ़ेंगे दुनिया की ऐसी कोई भी वस्तू नहीं है जिसमें अच्छा ही नहीं हो एक भी वस्तू ऐसी नहीं दुनिया की जिसमें अच्छा ही नहीं हो दस लाग प्रकार की वनस्पती है उन दस लाग प्रकार की वनस्पतियों में दस लाग प्रकार की ओशदी है जिस बबूल की पेड़ को आप लोग अच्छा नहीं मानते हो काटे देता है, चुपता है वो बबूल का पेड़ और शदियों से भरा है उसकी फली ताकते काम आती है उसके काटें से शरीर की सुशुक्त शक्तियां जाकरत होती है जो उसकी पत्ती होती है उससे पत्तर ही ठीक होती है कितने सारे उसकी उपयोगिता है तो ज्यान ये कहता है कि हमें बुराईया ना देखर के केवल अच्छाईयों की और ही आना जाए और जितना हम अच्छाईया देखेंगे जितना हम अच्छाईया समझेंगे उतने हम अच्छे बनेंगे एक बात ध्यान रखना कि बुरे लोगों को बुराईयां दिखती है और अच्छे लोगों को अच्छाईयां दे आपको क्या दिखता है किसी भी विक्ति में आप समझ ले ना कि आप वैसे ही है पड़ा प्रसिद्ध प्रसंग है कि परिक्षा भी आवश्यक है ना परिक्षा ली गई परिक्षा के लिए भेजा गया गुरु द्रोंड ने टोकनी भरके लाडू दिये उसको किसको सुद्ध द्योधन को जा बिटा हस्तिनापुर में जो तुझे लगे किसमें गुण है तो उसको जाकर कि ये लाडू खिला देना सुबह निकला छे वजे शाम को आया छे बन रात होने के ठीक पहले बोले गुर्देव कहां फसादी आपने इतने बड़े जो एक अच्छा मिले विक्ति जो भी जीव अच्छा मिले उसको इलाडू खिला देना दूर्योधन निकला है आस्रम के बाहर एक कुट्ता पूछ ला रहा था उसको पूरे लडू खिला दिये गुर्देव और हो तो देदीजिये एक अच्छा विक्ति मिल गया वहले कौन दिखाता है दिन बर आसरम की सेवा करता है गुरु केहते हैं द्रोण कि बेटा तू यूदिस्टिर नहीं है तो धर्म राज यूदिस्टिर है तुझे जानवर में भी अच्छा मिल गया जिसको बुराई देखने की आदत होती है उसका सुभाव दुर्योधन जैसा होता है जिसको अच्छाई देने की आदत देखने की आदत होती है उसका भविश यूदिस्टिर जैसे होता है मोक्ष मिलेगा आपके अंदर क्या है भलाई देखने की आदत की बुराई देखने की हर समय कमी देखोगे तो अकेले रह जाओगे हर समय कमी देखोगे तो आप फिर कम करेंगे क्रिटिचाइज करेंगे देखिए वस्तूं को चीजों को लोगों को समझने अलग बात इदिल हर समय अची वात कुछ लोग ऐसे रहते हैं कि वह सामने रहा करते हैं कुछ लोग ऐसे होते जो 87 वैए डाय कर दे को हुआ तो बड़ हो जाती है क्यूंकि हो वो सब कहेता है जो कुछ है नहीं फिर भी वैसे लोगों को भी अपन को जिलना चाहिए मैंने एक बात लिगी थी कि बुराई करने वालों की फितरत ही निराली है बुराई करने वालों की फितरत ही निराली है सामने मिलेंगे तो सलामी देंगे पीचे मिलेंगे तूब वद्धनामी देंगे यह भुराई करने वालों की फित्रत है जो पीट की पीचे बोलते है न ऐसे लोगों की फित्रत ही ऐसी है उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते कुछ नहीं कर सकते ऐसे लोगों को इलिए एक ही उपाय just neglection अपना काम करो और ऐसे लोगों के लिए 100% निगलेट करो ऐसे लोगों को समझाने से भी कुछ नहीं मिलेगा आप जब ऐसे लोगों को समझाओगे नभीया कि गलत बात किसी की बुराई मत करो तो वो आप पीछे मुड़ोगे ने कि फिर तो तुमारी भी बुराई करने लगेंगे just because उनका नेचर है just उनका नेचर है कुछ जानवरों को सभाव सिर्फ भोक न रहता है आप रोटी डालो तो पास से निकलो तो और सिर्फ और हाथ भीरो तो अब जो उनका नेचर ही बन चुका है भोकना बुराई करना तो ऐसे लोगों से दूर ही रहना स्रेश्ट बबूल के पगड़ के पास जाओ के तो कांटे चुभेंगे तयार रहो आम के पगड़ के नीचे जाओ के तो छाया भी मिलेगी फल भी मिलेगे तयार रहो कमल को तोड़ने जाओ के तो पैर में कीचर लएगा तो बहुत सारी चीज़ों के साथ बहुत सारी चीज़े फ्री मिलती है जो लोग बुराई करते हैं उनके साथ रहने से बुराई मिलती है अच्छा उनका नेचर ऐसा हो जाता है जो फीट पीछे बुराई करते हैं वो हर किसी में कमी डूढ़े मंदिर आएंगे तो मंदिर में कमी डूड़ेंगे भगवान के पास आएंगे तो भगवान में कमी डूड़ेंगे अपने रिस्थारों के जाएंगे तो वहां कमी डूड़ेंगे किसी क्या शादी में जाएंगे तो वहां कमी डूड़ेंगे क्योंकि उनका नेचर उनका दिष्टिकून वैसा बन चुका है पस हमें कमी देखना है समझें बात को विशे को गंबीरता से अपने हिर्दे में ले जाएं अगर आप अपना भविश अच्छा चाहते हो आप चाहते हो कि आपका नाम भी सम्मान से लिया जाए तो बुराई करना चोड़ लोगा खासकर पीट पीचे बुराई करना चोड़ अगर आपको किसी कोई कमी लगती है तो आपको सीधा उसके मुख पर कहना चीए कि मुझे आपके अंदर एक कमी लिखी और एक कमी मुझे अच्छी नहीं लगी अगर आप उसको अपना मानते हो तो तेना पीट पीछे बुरा ही कर रहे हो यह अच्छी बाद नहीं है मेरे तो यह मानना है कि कुछ लोग अपन ने भी काम पर लगा के रखे हैं पीट पीछे बोलते हैं पगार नहीं लेते हैं काम इमान दा लिसका और उनका बोलना बहुत अच्छा है क्योंकि वह पीट पीछे बोलते हो वह लायक है इसका मतलब तुम्हें दो ख़़म पीछे हैं जब वह तुम्हारे पीछे के ही लायक है तो चिंदा क्या करना कुछ बुराई करने लोगों का वाले लोगों को भी जिन्दगी महना जरूरी कुछ लोग जो बुराई करते हैं उनका जिन्दगी में होना जरूरी इससे समय समय पर मालम चल जाता है कि हमें कब-कब साफ़धान है लेकिन उनके शब्दों को सुनकर कि बेटित ना हो वो कह दे कि इसमें दिमाग नहीं है होता तो तुम्हारे साथ क्यों होते हैं वो कह पैसे कि इसे कुछ आता नहीं है खर आता होता क्लेक्टर नहीं वर जाते हैं व कहाते हैं कि गरीव है अगर पैसा होता तो तुमको नौकरी पेही पॉजितीविटी सोचे और मैर एक टेकनीक बताता हूँ आपको मैं कि कभी कोई आपके लिए कुछ बोल दे तो अगर आपको दुखी नहों नो तो मैं आपको एक टैक्नी देता हूँ अगर कोई आपसे कह दे कि तुमने पैसे चुरा ली है तुम चोर हो तुम जूटे हो उसे पलट के मत कहना कि क्या बोल रहा है उसे यह कहना भी एक बार और बोलना मैं सुन नहीं पाया तेको लोग उल्टे है तो आपको उल्टी बातों सही सीरी चीज़ें मिलेंगी वो कोई बोले कि तुम चोर हो तुम काम चोर हो तुम मूर्ख हो तुम्हें कुछ नहीं आता तीरे से उसे कहना भाया एक बार और बोलना मैं सुन नहीं पाया फिर से यही बात बोलेगा और आपको भी फिर से वही बात कहना है क्या बोलना कि भाया एक बार और बोलना मैं सुन नहीं पाया तीसरी बार वो फिर बोलेगा अब वो रोश में बोलेगा तोश में बोलेगा और चटक के बोलेगा फिर से किना भईया हो मैं सुन नहीं पाए आप क्या बोलेगा तुम धर्मात्मा नहीं हो तुम पापी हो नहीं हो एक बार बोलना भी हमें सुन नहीं पाए पांच वी छहटी वी बार वो फैड़ अप हो जाएगा और तु जान तेरा काम जाने और यह बात दूसरे से नहीं काएगा क्योंकि वो लेगा तो भागा ले आ उसके वारे में क्या हो बाता ही समझ में चीजों से निकलने के भी उपाय उन्हीं चीजों में हैं आप जब तक के लिए उन्हें तो उन्हें से भागेंगे तब तक वो चीज़े पीछे भागेंगे तेकिन एक बात ज्यान रखना ऐसे लोगों का साथ कभी मत देना जो लोग पीट पीछे बुराई करते हो एस लोगों का आप साथ दोगे तो आप उनको बढ़ावा देते हो उनका साथ कभी मत देना वो बुराई करें किसी की बोलना भी है देखो ऐसा है कि यहां पास में कच् वहाँ डालो गाड़ी वाला आया घर से कच्रा निखा तो कच्रा वहाँ जाके डाला मेरे अंदर क्यों डाल रहा है तुमको बुराई करने का शौक है तुमको जस्से करने जिसी करने करो मुझसे मत कहो हमारा दिमाग स्वच्छ है हमारा दिमाग सुच्छ है और मुझे ऐसा लगता है कि बुराई करने वालों को सिर्फ वो ही लोग पसंद करते हैं जिनका आने वाला वक्त काला होता है दुर्योदन ने पीट पीछे कितने बुराईयां करी जुदिस्टिर की इद्रौपदी की चीरहरंटक कर दिया फिर भी वक्त किसका बुरा आया दुर्योदन का कौरवों का जिन जिन ने उनका साथ दिया वो सब गए चाये गुरु द्रोन हो कर्ण हो सोयम दुर्योदन हो या कृष्ण की सेना हो जिन जिन ने उसका साथ दिया है क्योंकि जो बुराई करने वाले होते उनका साथ दोगे तो आपका आने वाला वक्त काला निश्यत रहेगा थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि जब किसी को बहुत उचाई से फेकता है ना कर्म तो अतना देर उपर ले जाने में तो लगेगी ना नहीं लगेगी यह फर्स ले टेन वाच करता है जो तुमको और उच्छा लेके जाता है और जो बुराई करता है उसको लगता है कि जैको मेरा तो नाम चल रहा है और फेकर्म उसको उतनी उपर से नीचे छोड़ता है कि अब तू गिर तू ऐसे गिर कि दुभारा तुझे चोट लगने की जगा न र आएगा और भी काल आएगा बच्छपन में आप लोगों ने साइकल जरूर चलाई होगी मुझे सविश्वास है और दो चके वाली साइकल चलाने के पहले आपने चार चके वाली साइकल चलाई थी चोटी से दो चके साइड में लगा देखना आप जिनका सपोर्टिव रोल होता है बैलेंसिंग रोल होता है वह वाले चके पहले घिस जाते हैं नहीं घिसते हैं जो में चके होते हो कम घिसते हैं आज वाले वाले चके क्योंकि उनकी उपर भार बहुत रहता है ऐसे जो बुराई करने वालों का सपोर्ट करते हैं वह पहले घिस जाते हैं क्योंकि उन क्योंकि nobody is perfect, कोई physics में fail है, कोई chemistry में fail है, fail सभी है, तो अपन ये कैसे बूल सकते हैं कि तुम fail हो और हमने, बुराईयां देखना ये कमी है, इर्शा करना भी तो कमी है, दूसरों के लिए अपशब्द कहना भी तो कमी है, तो कमी है तो सब में, इसलिए सब कुछ सीखो, मगर बुराई सुनना, बुराई करना, कभी मत सीख, दीरेज रखना, समय अच्छा आने में, देर लग सकती है कि जब अच्छा समय आता है, फिर वो सब कुछ इतना सुहावना कर देता है कि आप सोच नहीं पाएंगे, और जो बुराई कर रहा है, आपको दुख दे रहा है, पी कि जीवन में तकलीफ ना हो, यह जो नीती में कह रहा हूं, यह आपके मन की शान्ती को देने वाली है, दूसरे विक्ति को आप, सामने वाले विक्ति को आप बिलकुल नहीं समझा सकते हूं, समझेगा वो अपनी समझ से ही, समझेगा वो अपनी समझ से, लेकिन बता आपन जरूर सकते हैं रास्ता के भी आवहां से रास्ता चाहने बुराईयां आपके अंदर बुराईयां बढाएंगी अच्छाईयां आपके अंदर अच्छाईयां बुराईयां बुराईयां की अच्छाईयां तो अच्छे लोगों चुड़े ना आप बुराईयां बढाना चाह कि वह आरत की मजबूर होते हैं उनको कितनी समझाओ वही करेंगे वही करेंगे उनको वही चीज़े पसंद है ऐसे लोगों से दूर हो जाना स्रेश्ट क्योंकि एक दिन उनकी बुराईयां आपको भी बुरा कर देगी जब कोई बड़ी सी भटी लगती है शादी ब्याओ में विवाधी हो रहा बहुत बड़ी भटी लगती है पानी गरम करने के लिए खाना बगरा बनाने के लिए उससे आप बहुत दूर से भी निकलो न तो जब कभी पुराने जमाने के घर यात करना जोपड़ियां थी और ऊपर चंदेवा लगा था कपड़ा बना था आव नीचे चलती थी चंदेवा कपड़ा ऊपर था यह कपड़ा ऊपर का जल जाता था चिन चिन हो जाता था चोकि अगनी के पास में इतना दूर है फिर भी आप भी बुराई करने वाले के पास रहेंगा तो वही आपका होगा आग खुद को जलाती है और दूसरे को भी मिटाती है जो बुराई करने वाले होते हैं वो खुद को भी जलाते हैं दूसरे की भी विशुद्धी मिटाते हैं वहीं आप भरफ को देख लिए नदी के पा बात है नदी का पानी बने जंगल की आग ना बने किसी के जीवन में आग लगा कर तो मिलेगा भी क्या अच्छ अच्छ लोग अगर कोई सही गलती हो कोई सही बुराई हो कि उसमें विक्ति में कम ही तो भी ठीक है आज के समय विक्ति सिर्फ बिना मतलब के ही बुराईयां करना सीख गये बस कम ही देखना है किसी समझदार विक्ति ने एक ना समझ विक्ति को ये हडोती की बात है को उटा की समझदार विक्ति ने ना समझ विक्ति को एक घेवर का टुकड़ा दिया कहता है यार बता यार किसा आदमी मिठाए दी तो छ यो रहा दिया, फिर कहता है देखो मिटाइधी थी तो है छेदयरिया अर जिसकी बुद्धी में कमिया देखना लिखा है ओह कम्यु का एसे लोगों को कहते छिद्रद्रवेशी ठीध्र-वेशी हो debate करते हैं खोच करें तो कि बुराहियां देखने और करने से बुराहियां बढ़ें अच्छा यह देखें और आगे बढ़ें जीवन चोटा सा है अगर कोई एक बार एक्सिडेंट में फस चुका है या बिढ़ चुका है तो जिंदगी पर बिढ़ेगा ज़रूरी तो एक बार गारी बिढ़ अगली बार संब्द आए बढ़ेंगी पिर भी बुराहिय करने वालों की फितरत ही निराली है सामने रहेंगे तो सलामी देंगे और फेच रहेंगे तो उन लोगों से धरेना उन लोगों से घबराएना अपन अपने लक्ष पर रहें तो अपन एक दिन मुचाईयां